हेलो फ्रेंड्स, Denil Classes में आपका स्वागत है। दोस्तों, राजस्थान की प्रतियोगी परीक्षाओं के बारे में हम बात करने वाले हैं। आपको पता है राजस्थान में अब काफ़ी प्रतियोगी परीक्षाएं आने वाली हैं, तो स्टूडेंट के काफ़ी कमेंट भी आते हैं कि सर अब हम किसकी तैयारी करें, ऐसे कौन से सिलेबस हैं जो रहते ही रहते हैं, एग्जाम में आते ही आते हैं, जो अब हमें शुरू कर देना चाहिए, किस तरह से हमें तैयारी करनी चाहिए, किस तरह से सारा सब कुछ मैनेज करके चलना चाहिए, इसके बारे में हम बात करके चलेंगे। आपको पता है एलडीसी की काफ़ी वैकेंसी आपके आने वाली है, हाईकोर्ट एलडीसी आपका वापस आने वाला है, जूनियर अकाउंटेंट की आपकी वैकेंसी आने वाली है, वनपाल वन रक्षक उनके एग्जाम स्टूडेंट के बाकी बच्चे हैं वो होने वाले हैं, और भी काफ़ी वैकेंसी है जो आपके आने वाली हैं राजस्थान में जो आने वाली हैं। तो आप उनकी तैयारी कैसे करोगे, किस तरह से आपको तैयारी करके रखना है, अभी आप क्या शुरू कर सकते हो। देखो, आपको जॉब लगना है, गवर्नमेंट जॉब लगना है, जब भी नोटिफिकेशन निकलता है उसके बाद में आप तैयारी करो, उससे पहले ही आप तैयारी करना शुरू कर देते हो, वो अच्छी बात होती है। एक तो होता है नोटिफिकेशन बाद में शुरू करना, एक है कि आपको पता है कि ये तो मैं पहले भी कर सकता हूँ, वो कर देना ज़्यादा अच्छा रहता है। राजस्थान में हम बात करें, आप राजस्थान का कोई भी एग्ज़ाम देकर देख लेना। नॉर्मली हम एलडीसी के बारे में बात करें, जैसे R M S M S S B L D C का एग्ज़ाम होता है, हाई कोर्ट एलडीसी का एग्ज़ाम होता है। ये जो एलडीसी के हमारे पास एग्ज़ाम होते हैं, नॉर्मली इसमें आपको ग्रेजुएशन ज़रूरी होती है, तो आप ध्यान रखें कि आपको ग्रेजुएशन तो कर ही लेना है, साथ साथ एक कंप्यूटर सर्टिफिकेट भी आप रखें। ये भी आजकल आपके R S C I T computer certificate चल जाता है, कोई दिक्कत नहीं आती। आजकल एग्ज़ाम में एक सर्टिफिकेट भी मांगते हैं, तो आपको ध्यान रखना है आप ग्रेजुएशन कंप्लीट कर चुके हो और आपके पास आर एस सी I T का सर्टिफिकेट हो, इतने से आपका काम हो जाएगा। अब उसके बाद में हम सिलेबस के बारे में भी बात करें तो आप नॉर्मली देखना, आपको जो सिलेबस में दिखेगा Hindi, English, राजस्थान जी के करंट अफेयर। अब जो राजस्थान के जितने भी एग्जाम हो रहे हैं उनमें ये सिलेबस तो मिलता ही मिलता है। लेब असिस्टेंट की हम पहले बात करें तो पहले उसका इतना सिलेबस नहीं था, लेकिन अब जो सिलेबस डाला गया आपके राजस्थान करंट अफेयर भी उसमें ऐड कर दिया गया। तो अब जितनी भी प्रतियोगी परीक्षाएं होने वाली हैं आपको करंट अफेयर मिलेगा, राजस्थान इंडिया करंट अफेयर मिलेगा। नहीं भी आप इतना करंट अफेयर नहीं भी करो तो अब आप राजस्थान का करंट अफेयर तो डेली पढ़ना शुरू कर दो। राजस्थान करंट अफेयर लेके चलो, हिंदी, इंग्लिश, राजस्थान जीके लेके चलो, राजस्थान जीके भी आप अच्छे से कवर करके चलो। राजस्थान की जो प्रतियोगी परीक्षा होगी उसमें राजस्थान जीके तो आपके आने ही आने वाला है, बाद में आप नहीं कर पाओगे क्योंकि राजस्थान जीके इतना छोटा नहीं है। आप इंडिया के जीके को एक तरफ कर देना, उतना ही राजस्थान का जीके पड़ता है। तो आप राजस्थान का जीके अभी से पढ़ने लग जाओ। अभी जो प्रतियोगी परीक्षाएं होती हैं उसमें राजस्थान जीके में हम बात करें, कला संस्कृति से ज़्यादा प्रश्न बनते हैं। आजकल की प्रतियोगी परीक्षाओं में कला संस्कृति से ज़्यादा प्रश्न बनते हैं, तो कला संस्कृति आप अच्छे से करें। जियोग्राफी से ज़्यादा प्रश्न बनते हैं, तो कला संस्कृति और जियोग्राफी आपको अच्छे से करके चलनी है। जब आप ये कर लो उसके बाद में आपको इतिहास उठाना है।
कला संस्कृति के बारे में मैं आपको बता दूं, राजस्थान की कला संस्कृति की बात कर लो, राजस्थान की ज्योग्राफी की बात कर लो, आपको Denil Classes पे सारा सब कुछ मिल जाएगा। Denil Classes यूट्यूब चैनल पे भी राजस्थान की ज्योग्राफी आपको काफ़ी सारे वीडियोस फ्री में मिल जाएंगे, वहाँ से आप देख सकते हैं। कंप्लीट कोर्स लेना है तो आप Denil Classes की ये प्ले स्टोर से डाउनलोड करें, उसमें जाके राजस्थान जीके कंप्लीट कोर्स देखें, राजस्थान जीके की वीडियो क्लास आपको मिल जाएंगी, साथ साथ आपको टेस्ट सीरीज़ भी वहाँ मिलेगी, राजस्थान जीके टेस्ट सीरीज़ भी मिलेगी। अब आपके जो भी एग्ज़ाम आएगा तो उसके अकॉर्डिंग हम सारे सब कुछ वीडियोस क्लासेस तैयार करते हैं। मान लो आपके एलडीसी का एग्ज़ाम आएगा तो एलडीसी के अकॉर्डिंग राजस्थान जीके की और भी क्लासेस, अगर कोई एक्स्ट्रा पार्ट आपके डाला गया है तो वो भी उसमें जोड़ दिया जाएगा। इस तरह से क्लासेस होती हैं, ट्रिक के साथ क्लासेस होती हैं, काफ़ी कम समय में हो जाती हैं। साथ ही आपको हिंदी और इंग्लिश भी साथ लेकर चलना है। अगर आप तैयारी करना शुरू कर रहे हो, नए नए तैयारी में आए हो, तो हिंदी इंग्लिश भी आपको साथ लेकर चलना है। कुछ स्टूडेंट ऐसे भी होते हैं जो ऑनलाइन भी पढ़ते हैं, लेकिन उनको बुक्स भी ज़रूरी होती हैं कि हमारे पास बुक्स भी होने चाहिए। देखो, बुक्स की हम बात करें, मैं हर बार आपको एक ही चीज़ बताता हूँ, हिंदी में अगर आप ऑथेंटिक में जाओगे तो राघव प्रकाश आप ले लो, अच्छी बुक है, ऑथेंटिक बुक है, गलतियाँ आपको वहाँ उसमें नहीं मिलेंगी। राघव प्रकाश आप ले सकते हो, अच्छी बुक है। हिंदी आपको कवर करनी है, सारा सब कुछ आपको राघव प्रकाश में मिलेगा। जैसे आपके पर्यायवाची शब्द होते हैं, विलोम शब्द होते हैं, अनेकार्थक शब्द होते हैं, वाक्यांश के लिए एक शब्द होते हैं, लोकोक्ति, कहावतें, मुहावरे, संधि, समास, उपसर्ग, प्रत्यय, सारा सब कुछ आपको उसमें मिलेगा। तो हिंदी में आप राघव प्रकाश ले सकते हो। वैसे आप माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान की भी जैसे बुक्स आती हैं वो ले सकते हो। बाकी राघव प्रकाश में एक जगह में ही आपको सारा सब कुछ मिल जाएगा, वो ले लेना, हिंदी के लिए बेस्ट बुक है। बाकी आप ऑनलाइन भी पढ़ सकते हो, ऑनलाइन साथ साथ पढ़ोगे, क्वेश्चंस भी करोगे और अच्छी आपकी इंप्रूव होगी। तो आप ये टारगेट अभी बनाने लग जाओ कि हिंदी मेरे को कवर करनी है, डेली मेरे को इतना कवर करके चलना है। जैसे पांच पर्यायवाची शब्द कर लिए, पांच विलोम शब्द कर लिए, इस तरह से टारगेट बना के चलो कि ये मेरे को टारगेट है, ये कवर करना है। इंग्लिश की बात करेंगे, इंग्लिश आपके लूसेंट की बुक आप ले सकते हो, एक अरिहंत की बुक आती है, लूसेंट या अरिहंत जो आपको अच्छी लगे वो ले सकते हो, दोनों ही बुक अच्छी आती हैं। उनमें से आप इंग्लिश पढ़ना शुरू कर दो। राजस्थान प्रतियोगी परीक्षाओं में अगर आपके टेंसेज अच्छे हैं, डायरेक्ट इनडायरेक्ट अच्छे हैं, एक्टिव पैसिव अच्छे हैं, आपको वन वर्ड करके चलने हैं, सिनोनिम्स एंटोनिम्स करके चलने हैं। ये तो मेन मेन पार्ट हो गया जो आपको करके ही करके चलना है। यहाँ से आपके इंग्लिश आधी से ज़्यादा इंग्लिश यहीं से आपको मिलेगी। तो इंग्लिश आप साथ साथ करके चलो, राजस्थान जी के साथ साथ करके चलो। और जो हमारे एलडीसी के ज़्यादातर पेपर होते हैं, एलडीसी के जो एग्ज़ाम होते हैं उसमें टाइपिंग भी होता है।
तो मतलब आप जब ये सिलेबस कर रहे हो तो आप साथ साथ डेली ये भी शुरू करो कि एक घंटे आप टाइपिंग ज़रूर करो। हिंदी इंग्लिश दोनों टाइपिंग सीखो और टाइपिंग भी आप करना शुरू करो। स्टूडेंट ये भी गलतियां करते हैं कि नोटिफिकेशन आ जाएगा, एग्ज़ाम हो जाएगी, उसके बाद में मैं टाइपिंग सीख लूँगा, उसके बाद में सीखना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। अब आपके पास अच्छा खासा समय, आप पढ़ भी सकते हो, साथ में टाइपिंग भी कर सकते हो, दोनों चीज़ों को आप साथ लेकर चल सकते हो। तो अब आपको टाइम ख़राब नहीं करना है। देखो इस टाइम में जिसने टाइम ख़राब किया है, अब जिसने टाइम का सदुपयोग कर लिया है वो तो सिलेक्शन ले जाएगा, लेकिन जिसने टाइम ख़राब किया है वो बाद में जाके पछताएगा। तो अब आपको बैठना नहीं है, सिलेबस आप लेकर बैठो। जो मैंने आपको बता दिया हिंदी इंग्लिश जीके, ये आप करने लग जाओ। करंट अफेयर साथ में करने लग जाओ। करंट अफेयर में आपके राजस्थान में एक मूमल की बुक आती है, मूमल बुक अच्छी आती है और 20-30 रुपये में आपको नॉर्मली वो बुक मिल जाती है, तो वहाँ से आप करंट अफेयर कर लो। इन चीज़ों को आप साथ लेकर चलो। जीके वाला पार्ट हो गया, हिंदी इंग्लिश वाला पार्ट हो गया, राजस्थान जीके का पार्ट हो गया, करंट अफेयर हो गया हमारे पास, टाइपिंग हो गया, इनको आप साथ लेकर चलो, डेली करना शुरू कर दो। और अभी से आप शुरू कर दोगे बाद में आपके बर्डन नहीं आएगा। जहाँ स्टूडेंट पढ़ना शुरू करेंगे वहाँ पे आप 50% से ज़्यादा सिलेबस कवर भी कर लोगे। बस ये आपकी मेहनत पर डिपेंड करता है, आप में जॉब लगने का कितना लगन है, आपकी कितनी इच्छा है, आप जॉब के प्रति कितने डेडिकेटेड हो, ये उससे समझ में आता है जो अभी से पढ़ना शुरू कर देगा, जो अभी से इन वैकेंसीज में लग जाएगा। देखो सबके टारगेट अलग-अलग होते हैं, मैं ये नहीं कह रहा कि आपको एलडीसी बनना है। कुछ स्टूडेंट ऐसे भी हैं जिनको जूनियर अकाउंटेंट में जाना है। देखो जूनियर अकाउंटेंट में भी आप जाओगे, हिंदी इंग्लिश जीके आपको मिलेगा ही मिलेगा। बाकी आपके जो जूनियर अकाउंटेंट में अकाउंट्स का जो पार्ट है वो आपको साथ करके चलना है, उसको भी आपको लेकर चलना पड़ता है। जूनियर अकाउंटेंट में आपको पता है अकाउंट से संबंधित प्रश्न आते हैं, कंप्यूटर से संबंधित प्रश्न आते हैं, सारा सब कुछ उसके अंतर्गत आता है। तो उसकी आपको अगर तैयारी करनी है तो अभी से आप उसमें तैयारी करने में लग जाओ, बाद में इतना सिलेबस कवर नहीं हो पाता है। उसमें अगर आपको लगना है तो अभी से आप लग जाओ, अभी से अच्छे से तैयारी करो। कुछ स्टूडेंट ऐसे भी हैं जो स्टेनो की तैयारी करते हैं, जैसे R S M S S B का स्टेनो का एग्जाम हुआ था, तो उसकी वैकेंसी भी अब वापस आने के पूरे चांसेस रहेंगे। आप स्टेनो भी कर रहे हो तो स्टेनो में आप वापस लग जाओ। पहले उसमें आपके पेपर होगा, पेपर होने के बाद में आपके स्टेनो का पेपर होता है, स्टेनो आपका होता है, तो उसकी तैयारी कर रहे हो, उसमें आप वापस लग जाओ। देखो कुल मिलाकर मेरा कहने का यही उद्देश्य है कि अब जो आपके पास समय है उसको आप ख़राब मत करो। अब आप अच्छे से स्टडी कर लो, ये जो मैंने आपको बताया इनको अच्छे से कवर कर लो। एग्ज़ाम डेट आएगी तब आपके ज़्यादा दिक्कत नहीं रहेगी, आधे से ज़्यादा सिलेबस आप कवर कर चुके होंगे और एग्ज़ाम आने के बाद में आराम से आप टेस्ट सीरीज लगा रहे होंगे, अच्छा खासा आपका सिलेबस कवर हो जाएगा। तो इन चीज़ों को आपको अभी लेकर चलना है, सिलेबस को लेकर चलना है, साथ साथ टाइपिंग को आपको लेकर चलना है।
अगर आपके आसपास आप कहीं ऐसे जगह से हैं जहाँ पे टाइपिंग क्लासेस नहीं हैं, घर पर भी आप टाइपिंग कर सकते हैं। यूट्यूब पे ऑनलाइन जाओगे आप, टाइपिंग के आपको काफ़ी वीडियोस मिल जाएंगे, वहाँ से आप देखकर टाइपिंग सीख सकते हैं, घर बैठे भी सीख सकते हैं। बस ये गलती मत करना कि आप लैपटॉप पे टाइपिंग करने लग जाओ। टाइपिंग आपको कीबोर्ड पर ही करनी है, लैपटॉप में भी करो तो वहाँ भी कीबोर्ड आप लगाओ, उसके बाद टाइपिंग करो। लैपटॉप में जो की आती है वहाँ टाइपिंग मत करने लग जाना, टाइपिंग कीबोर्ड पर ही आपको करनी है, कीबोर्ड पर ही सीखनी है। एग्ज़ाम में आपके कीबोर्ड पर ही टाइपिंग होगी। कुछ स्टूडेंट पूछते हैं हम अपना कीबोर्ड लेकर जा सकते हैं क्या? आप नहीं लेकर जा सकते, कीबोर्ड आपको वहीं प्रोवाइड होगा, जहाँ एग्ज़ाम होगा वहीं आपको कीबोर्ड भी प्रोवाइड करवाएंगे, तो आप घर से लेकर नहीं जा सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो मैंने बताई है, अभी से आप सीरियस हो जाओ, अभी इन सब में लग जाओ, आप सिलेक्ट हो जाओगे, सिलेक्शन ले लोगे। बाद में ये ना हो कि आपको पछताना पड़े, जितनी गलतियां करोगे पछताना तो पड़ेगा ही पड़ेगा। स्टूडेंट ऐसे हैं कि एग्ज़ाम डेट आएगी उसके बाद में देखूंगा, नोटिफिकेशन आएगी उसके बाद में देखूंगा। ये करोगे जो पढ़ने वाले हैं वो आपसे आगे निकल जाएंगे, काफ़ी आगे निकल जाएंगे। तो अपनी जो तैयारी है वो अभी शुरू कर दो। देखो बारिश आने के बाद में तैयारियां नहीं होती हैं, बारिश से पहले ही तैयारी हो जाएंगी कि बारिश आएगी, बाढ़ भी आ सकती है, तो मेरे को क्या-क्या तैयारी करके चलनी है, किस तरह से मेरे को सारा सब कुछ कंट्रोल करना है। तो ये सारी तैयारियां पहले ही हो जाती हैं, बाद में तैयारियां नहीं होती हैं। अभी तैयारी करना शुरू करो, सिलेबस लेकर बैठो, जिस अकॉर्डिंग आपको जिस फील्ड में जाना है उसके अकॉर्डिंग सारा सब कुछ अभी से तैयार कर लो। अभी से जो करेगा वो ही सिलेक्शन लेगा और हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन लेगा भी। तो जो मैंने बताया है उसको आप अच्छे से ध्यान से सुनोगे। साथ साथ आपको इस वीडियो को आपके जो भी फ्रेंड हैं सबको आपको वीडियो शेयर ज़रूर करना है, सबको आपको बताना है। आपके जो भी फ्रेंड है जो सीरियसली तैयारी कर रहे हैं उनको आप सबको शेयर करें कि आप अभी से तैयारी करना शुरू कर दें, राजस्थान में बम्पर वैकेंसीज आने वाली हैं। वीडियो शेयर करें, लाइक करें। अगर आप Denil Classes यूट्यूब चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब के साथ साथ आप बेल आइकन भी प्रेस करना। इससे क्या होगा, कोई भी न्यू अपडेट होगी वो आपको तुरंत मिलेगी। साथ ही आप Denil Classes का टेलीग्राम चैनल भी ज़रूर ज्वाइन करें, वहाँ भी काफ़ी इन्फॉर्मेशन मैं आपको देता रहता हूँ। धन्यवाद।